जो अब तक ना खोला वो खून नहीं पानी है, जो अब तक ना खोला वो खून नहीं पानी है, जो देश का काम ना आए बेकार वो जवानी है। भरा नहीं है भाव से बहती जिसमें रसधार नहीं, भरा नहीं है भाव से बहती जिसमें रसधार नहीं, वो हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। आज एक ऐसा टॉपिक मैं पढ़ाने जा रहा हूं, मैं चाहूंगा कि ऐसा टॉपिक जिंदगी में कभी ना पढ़ाऊं। आज मैं ये नहीं बोलूंगा कि I am going to discuss a very beautiful topic. तो ऐसा जो टॉपिक है Jallianwala Bagh हत्याकांड, जो Jallianwala Bagh हत्याकांड आज के साल में 100 साल हो चुका है, फिर भी हर एक हिंदुस्तानी को आज के डेट में भी खून खौल जाता है जब भी हम Jallianwala Bagh हत्याकांड की बात करते हैं। और ये इंसिडेंट होने के बाद this change the complete mindset of Indians. Before that Indians सोचते थे कि ब्रिटिशर के साथ काम करेंगे, स्वराज, डोमिनियन स्टेटस, धीरे धीरे ट्रांसफर ऑफ the power, ये सब चाहते थे। But this was the movement that change the complete mindset of Indian. यहां पर एक चीजें रियलाइज हुई कि ब्रिटिशर जो है दुश्मन है, वो कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं अपना डोमिनेशन को साबित करने के लिए, हमें रूल करने के लिए। यहां तक कि बच्चों को, बूढ़ों को, महिलाओं को, हर प्रकार के लोगों को बिना सबूत, बिना दलील, बिना अपील, बिना मतलब के मार सकते हैं। That's why Jallianwala Bagh हत्याकांड change the whole mindset of Indian. उसके बाद महात्मा गांधी ने बड़े लेवल पे जो मूवमेंट किए थे वो है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन, जो कि to give justice to the victim of Jallianwala Bagh tragedy. अब थोड़ा सा उसके बारे में सुन लीजिए। These are the pictures, Jallianwala Bagh tragedy का पिक्चर्स है। These are the few pictures, तो आप देख सकते हो bullet marks, these are the bullet marks here and the entrance gate of Jallianwala Bagh. Story आने से पहले थोड़ा सा मैं समरी बता देता हूं, 5 मिनट जस्ट ध्यान से सुनिए समरी, then उसके बाद टॉपिक पे मैं आऊंगा। ठीक है बेटा।
तो देखिए कि जब भी हम Jallianwala बाग की बात करते हैं तो दुनिया का और पर्टिकुलरली भारत का सबसे खराब दिन में से काउंट होते हैं 13 अप्रैल 1919, जो अब तक जो है 100 इयर्स हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड का, 100 इयर्स ऑफ Jallianwala Bagh tragedy. दरअसल ये शुरुआत हुआ था रोलत एक्ट से। रोलत एक्ट, जस्टिस रोलत ने ये एक्ट बनाए थे। रोलत एक्ट के हिसाब से ना वकील, ना दलील, ना अपील, किसी को भी बंदी बनाया जा सकता है without proof and without evidence. बिना सबूत के आधार पर, बिना एविडेंस के आधार पर, सस्पेक्ट के तौर पर किसी को भी बंदी बनाया जा सकता है। ना उसका कोई अपील कर सकता, ना उसका कोई दलील कर सकता है, ना उसके खिलाफ कोई जा सकता है। मतलब उस एक्ट के हिसाब से कोई भी इंडियन अपने पास हथियार नहीं रख सकता। Indian can not keep weapon with themselves. There should not be any kind of social gathering without the permission of the Britishers. किसी भी प्रकार का सामाजिक कार्य नहीं कर सकता कोई भी इंडियन ब्रिटिशर्स के बिना अनुमति के। चार आदमी से ज्यादा एक साथ संगठन एक साथ घूम नहीं सकते। कोई भी इंडियन अपना संगठन, political party, organisations, party create नहीं कर सकता। So this was the restriction that was imposed by Rowlatt Act. और उसको महात्मा गांधी ने डिक्लेयर किए थे ब्लैक एक्ट, काला कानून। काला कानून के हिसाब से उसको घोषित कर दिया गया था। और दरअसल क्या हुआ, doctor Satyapal and doctor Saifuddin Kitchlew, नाम से ही पता चला डॉक्टर सत्यपाल जो है, he was the leader of Hindu and doctor Saifuddin Kitchlew he was the leader of Muslims. दोनों ही पंजाब के लीडर थे और दोनों को रोलत एक्ट की वजह से ही बंदी बना के रखा गया था। और पंजाब ये बहुत ही पॉपुलर लीडर थे पंजाब के, और पंजाब के लोग एक साथ, क्योंकि फेस्टिवल का ना, there should not be any kind of social gathering without the permission of the Britisher. Britisher के बिना अनुमति के किसी भी प्रकार का फेस्टिवल, किसी भी प्रकार का सेलिब्रेशन, शादी ये नहीं कर सकते। That's why Baisakhi का फेस्टिवल के आड़ पे Jallianwala बाग के लोगों ने, अमृतसर में है पंजाब के, डिस्कस करना चाहते कि दोनों को किस प्रकार से निकाला जाए और ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ किस प्रकार से रिएक्ट किया जाए और जो एक्ट बनी है रोलत एक्ट को किस प्रकार से रोका जाए।
तो उसकी वजह से ये लोग बैसाखी फेस्टिवल के नाम पे सब लोग जो है इकट्ठे हुए थे। फेस्टिवल चल रहा था तो बेटा रिवोल्यूशनरी लोग भी थे, आंदोलनकारी लोग भी थे, उसके साथ साथ जो फेस्टिवल सेलिब्रेट करने आए थे, जो दूर दूर तक उससे संबंधित नहीं था, बच्चे थे, महिलाएं थी, बुजुर्ग लोग आए होते, सब लोग सेलिब्रेशन के माहौल में आए होते और उसी बीच उन लोगों को डिस्कस करना था। और ये देखिए, ये पार्क Jallianwala बाग, ये एक पिक्चर्स है, जैसे the park of Jallianwala Bagh, और एंट्रेंस का एक ही गेट था और ये 10 फीट जो है ऊंचा था बेटा। तो जनरल डायर को जैसे ही भनक लगा कि यहां पर जो है लोगों को भड़काया जा रहा है, लोगों को मोटिवेट किया जा रहा है, ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ बोला जा रहा है, तो जनरल डायर ने अपने ट्रूप लेके सबको firing, indiscriminate firing over the crowd, अंधाधुंध गोली बारूद किया था, बिना सोचे बिना समझे बिना ऑर्डर दिए। मतलब एक हो सकता था कि वो फायरिंग नहीं करके उनको रोक सकते थे, बट बिना सोचे बिना समझे indiscriminate firing over the crowd and which resulted 379 were death and more than 1200 were wounded. 379 का डेथ हो गया था और 1200 से ज्यादा लोग घायल हो गए थे। ये बेटा ऑफिशियल रिपोर्ट था, गवर्नमेंट का रिपोर्ट था, और ब्रिटिशर्स ने अपना इमेज को ठीक करने के लिए रिपोर्ट गलत बताया था। In fact more than 1000 were killed in that incident and more than 1500 were wounded in that incident. तो ये जो ट्रेजेडी हुआ, this is all is known as Jallianwala Bagh tragedy. उसकी वजह से महात्मा गांधी ने बड़े लेवल पर मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी, एनसी केलकर और चितरंजन दास, ये चारों प्रोमिनेंट लीडर मिलके असहयोग आंदोलन, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट शुरुआत किए थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ। रोलत एक्ट की वजह से Jallianwala Bagh, Jallianwala Bagh की वजह से नॉन कोऑपरेशन, एंड एक तरफ से खिलाफत, उसके बाद हुआ था बेटा स्वराज पार्टी और उसकी वजह से साइमन कमीशन। एक दूसरे से ये टॉपिक जो है इंटरलिंक्ड है। तो आइए शुरुआत करते हैं। Yes, this is Byomkesh Meher myself and more than 3 lakhs को पढ़ा चुका हूं बेटा। And so far as my education qualification is concerned, I did my master degree in Delhi School of Economics and <clears throat> also in Utkal University. And about teaching experience, और teaching का जो तरीका होगा थोड़ा सा बेटा वो different होगा, teaching का तरीका different होगा। So I'll discuss Discuss exam related question, extensive coverage, story telling, जिस प्रकार से अभी मैंने बताया था स्टोरी के हिसाब से आप लोगों को रिप्रेजेंट करूंगा। Most reliable and authentic data will be there, quality content, quick revision, memory technique, simple तरीके से बताऊंगा और एग्जामिनेशन का ट्रिक भी शेयर करूंगा। These are the top educator, those who are the part of the Unacademy Studio Rise, and ये आप लोगों को हर एक सब्जेक्ट में गाइड करेंगे, history, polity, geography, economics, current affair, physics, chemistry, biology, सारी चीजों पे, and not only prelims, also main and also with the interview. And ये बेटा आप लोगों का जो है सब्सक्रिप्शन फीस है एक महीना का 18,000, but if you take 12 months तो आपको पड़ जाएंगे 40,000। That to be आप BMLIVE कर देते हैं बेटा तो आपको केवल एंड केवल जो है आपको पड़ जाएगा 36,000। तो आप कर देते हो यहाँ पर BMLIVE तो आपको केवल एंड केवल 36,000 में मिल जाएंगे सारी चीजें, जिसमें आपको 30 आवर के लाइव क्लासेस होंगे, बाइलिंगुअल होगा, Hindi and as well as English, more than 77 top educator of India जो बेस्ट लेवल पे टीचिंग करेंगे, आप लोगों को हर एक सब्जेक्ट पे गाइड करेंगे एंड हर एक महीना जो है न्यू कोर्स का पब्लिश होगा। 2 साल का सब्सक्रिप्शन 60,000 है बेटा, बट आप लोगों के लिए 57,000 में आपको मिल सकता है BMLIVE के बाद। BMLIVE करके अप्लाई कर देना। मोबाइल में इस प्रकार के आएंगे बेटा, मोबाइल में भी आप देखिए 40,000 जो फीस है, 40,000 वाला जो चीज है आपको मिल जाएंगे 36,000 में मिल जाएंगे। अप्लाई बटन डाल देना है बेटा, BMLIVE करके अप्लाई बटन डाल देना है। तो अब मैं बात करता हूं रोलत एक्ट और ब्लैक एक्ट, उसको काला कानून भी कहा जाता है। March 1919, officially known as the Archerical and Revolutionary Crime Act. This is officially क्या कहा जाता है, Revolutionary Crime Act in the year 1919, as per the recommendation of the Rowlatt Committee chaired by the Sidney Rowlatt, Justice Sidney Rowlatt ने ये एक्ट बनाए थे। उसी एक्ट के चलते ना वकील ना दलील ना अपील, ना वकील ना दलील ना अपील, हम किसी को भी बंदी बना सकते हैं without proof and without evidence. That's why Mahatma Gandhi इस एक्ट को डिक्लेयर किए थे एज ए ब्लैक एक्ट और काला कानून, कि ऐसा कानून नहीं होना चाहिए। अभी मैंने बताया था कोई भी इंडियंस अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ भी, देखो उससे पहले क्या हुआ था बेटा कि होम रूल मूवमेंट और होम रूल लीग हुई थी। होम रूल मूवमेंट की जब मैं बात करूं और होम रूल लीग की बात, home rule league Bal Gangadhar Tilak and home rule movement Annie Besant दोनों मिलकर पूरी तरह से कोशिश की थी मुस्लिम लीग को कन्विंस करने की। और यहां पर जो है मुस्लिम लीग का दो डिमांड नहीं माने थे तो मुस्लिम लीग उनको सपोर्ट नहीं किया था। बाद में in Lucknow Pact INC fulfil the two demands of the Muslim League, which leads to unity between INC and Muslim League. दोनों के बीच में यूनिटी हो गया। और जब हिंद और उसके सूरत विभाजन में गरम दल नरम दल अलग अलग हो गए थे 1907 में सूरत में, बट इन लखनऊ पैक्ट 1916 में गरम दल और नरम दल भी एक साथ आ गए थे। उसके साथ साथ बहुत से एक्सट्रीमिस्ट एंड मॉडरेट लीडर ने ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ हरकत की थी, उनको रोक पाना मुश्किल हो रहा था क्योंकि अब हिंदू मुस्लिम एक साथ और अब जो है गरम दल नरम दल भी एक साथ में आ गए थे, तो उनको रोकना मुश्किल हो रहा था। इसलिए ब्रिटिशर ने एक ऐसा एक्ट पास किया कि ना वकील ना दलील ना अपील, किसी को भी बंदी बना जा सकता है विदाउट प्रूफ एंड एविडेंस। और इसी एक्ट के चलते कोई भी इंडियन हथियार नहीं रख सकता, इंडियन कैनट कीप वेपन, कोई भी इंडियन जो है संगठन नहीं बना सकता, पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी नहीं बना सकता, Indian cannot create any organisation और एनी पार्टी, और there should not be any kind of social gathering without the permission of Britishers. Britishers के बिना अनुमति के, बिना परमिशन के किसी भी प्रकार का सामाजिक कार्य नहीं हो सकता। मतलब फेस्टिवल हो, सेलिब्रेशन हो, बर्थडे हो या फिर मैरिज पार्टी हो, किसी भी प्रकार का सेलिब्रेशन नहीं किया जा सकता। ये सब रेस्ट्रिक्शन, और चार आदमी से ज्यादा एक साथ नहीं घूम सकते। So this was the reaction, this was the condition of the Black Act. That's why Mahatma Gandhi declare is as a black act. कभी कभी क्वेश्चन पुट अप होता है, हुआ the leader जिन्होंने उसको ब्लैक एक्ट, काला कानून के हिसाब से घोषित किया था, वो है Mahatma Gandhi. This is the black Sunday जिसको कहा जाता है। एंड जिसकी वजह से देखो नेशनल वाइड हड़ताल हुआ था, which was called by Mahatma Gandhi on the 6th April. देखिए on Gandhi ji on 6th April Rowlatt Satyagraha, मतलब रोलत एक्ट के खिलाफ जो सत्याग्रह किए थे उसको रोलत सत्याग्रह कहा जाता है। उसकी वजह से फास्टिंग, प्रेयर्स, सिविल डिसोबीडिएंट और हड़ताल जो है महात्मा गांधी ने शुरुआत की थी उनके खिलाफ। जनरल देखो ये दरअसल रोलत एक्ट की वजह से ही हुआ था अगला इंसिडेंट Jallianwala Bagh हत्याकांड। तो जनरल डायर जो कि ब्रिटिशर्स के ट्रूप को लीड कर रहे थे, और Jallianwala Bagh में एक ही एंट्री था उसको बंद कर दिया गया था, और doctor Satyapal and doctor Saifuddin Kitchlew को बंदी बना के रखा गया था।
तो दोनों को छुड़वाने के लिए और ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ कौन से कदम लिए जाएंगे उसके बारे में डिस्कस करने के लिए जो बैसाखी नाम का फेस्टिवल में सब लोग इकट्ठे हुए थे। और उसी दौरान जनरल डायर को ये चीजें जब पता चला कि सब लोग इकट्ठे हुए हैं डिस्कस करने के लिए, तो जनरल डायर ने बिना सोचे बिना समझे फायरिंग का ऑर्डर दे दिया था, जिसमें 367 people and more than 1200 were killed. 379 है, sorry, here you can write here 379, 379, this is 379 people were killed according to the report. Sorry for 367, 379 है, printing mistake हो गया है। And more than 1200 were wounded. But actually 370 ये official report है, but in reality more than 1000 were killed and more than 1500 were wounded in that incident in reality. But उन्होंने रिपोर्ट को छुपाया था ताकि अपना इमेज बरकरार रहे। और जो कमेटी पास हुआ था इस रिपोर्ट को सबमिट करने के लिए, उस कमेटी का नाम है Hunter committee. Committee name of the committee was Hunter committee. This was the committee name of the committee was Hunter committee. और हंटर कमेटी ने उसके ऊपर शुरू मतलब जांच पड़ताल की थी। बाद में जनरल डायर को पूछा गया था कि आपने ऐसा काम क्यों किया था। बाद में हंटर कमेटी ने दोषी साबित कर दिया था जनरल डायर को। हालांकि जनरल डायर के खिलाफ किसी बड़े लेवल पे कार्रवाई नहीं हुई थी। इस इंसिडेंट की वजह से रविंद्रनाथ टैगोर अपना जो नाइटहुड उपाधि मिली थी और गांधी जी को केसरे हिंद और रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड जो उपाधि मिली थी उसको वो लोग वापस कर दिए थे। ध्यान रखना, Michael O'Dwyer and the Lieutenant Governor of the Punjab who has approved the action of Brigadier General Dyer. देखो, एक है माइकल डायर और एक है जनरल डायर, दोनों अलग अलग हैं। माइकल डायर और जनरल डायर दोनों अलग अलग हैं, बट माइकल डायर परमिशन दिया था किसको? ब्रिगेडियर जनरल डायर को। And Michael O'Dwyer was assassinate by Udham Singh, ध्यान रखना, इन लंदन 1940 में। बहुत लोगों को लगता है कि जनरल डायर को उधम सिंह ने मारे थे, बट देखो जनरल डायर ने फायरिंग का ऑर्डर दिया, मतलब माइकल ओ डायर के परमिशन से जनरल डायर ने फायरिंग किया था और उसके साथ साथ काफी लोग किए थे। और सरदार उधम सिंह ने जो मेन लीडर थे माइकल डायर, उसको मारे थे लंदन जाके 1940। पंजाबी लोग ऐसे भी छोड़ते नहीं है। तो उधम सिंह माइकल ओ डायर को गोली करके मारे थे, जो हेड थे, जनरल डायर के भी ऊपर थे और उन्होंने ही परमिशन दिया था, उनको मारे थे लंदन में, वहां जाके गोली मारा था।
एंड मैंने बताया था कि लीडर सत्यपाल एंड सैफुद्दीन किचलू, ये देखिए leader Satyapal and doctor Saifuddin Kitchlew, दोनों को बंदी बनाया गया था। और उस टाइम पे पूछा जाए कि वाइसरॉय कौन था, तो बेटा Lord Chelmsford was the viceroy. And उस दिन जो चल रहा था बैसाखी का फेस्टिवल चल रहा था और पार्क है Jallianwala Bagh, that is in Amritsar, और 13 अप्रैल में देखो मैंने जो स्टोरी बताई है ना, अब उस स्टोरी का डाटा है, ठीक है, और जिसकी वजह से गांधी जी को अरेस्ट किया गया था 9 अप्रैल 19, मतलब उससे पहले ही रोलत एक्ट के खिलाफ उन्होंने शुरुआत कर दी थी। तो Gandhi ji was arrested before Jallianwala Bagh incident in 9 April 1919। And जैसे ही गांधी जी को अरेस्ट किया गया था, बॉम्बे, अहमदाबाद और Nadiad, that is in Gujarat, ये सब में ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ विरोध हुए थे। तो रोलत सत्याग्रह की वजह से ही गांधी जी को बंदी बनाया गया था। उसके बाद Jallianwala Bagh हत्याकांड हुआ। This are the picture of Jallianwala Bagh हत्याकांड। एंड उसकी वजह से उसके बाद लोग जो है उतना कमिटेड नहीं हो पा रहे थे, तो गांधी जी जो है रौलत सत्याग्रह को बंद कर दिया था 18 अप्रैल 1919 को। रौलत सत्याग्रह को बंद कर दिया था 18 अप्रैल 1919 को। ये है पिक्चर, आप देख सकते हो पिक्चर। एंड जो मैंने बात की थी केसरे हिंद 1915 लॉर्ड होर्डिंग महात्मा गांधी को दिया गया था for his contribution to the ambulance service in the South Africa. South Africa पे जिस प्रकार से काम किए थे उनको केसरी हिंद का टाइटल मिला था by Lord Hardinge. Gandhi ji return the medal in the 1920, 1915 में उनको मिला था। बट ये जो घटना हुई थी non cooperation, Rowlatt Act, Jallianwala Bagh, ये सब चीजों की वजह से ब्रिटिशर्स पर्टिकुलरली Jallianwala Bagh हत्याकांड की वजह से जो चीजें हुआ था, Gandhi ji return his medals in 1920 और उन्होंने शुरुआत कर दी थी खिलाफत एंड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। तो थोड़ा सा स्टोरी फिर से बता रहा हूं जो लोग बाद में आए थे ऑनलाइन उनके लिए। दरअसल स्टोरी का जो शुरुआत हुआ है बेटा, रोलत एक्ट के वजह से हुआ था। रोलत एक्ट का मतलब है बिना सबूत के आधार पर, बिना एविडेंस के आधार पर, बिना प्रूफ के आधार पर किसी भी इंडियंस को अगर वो डाउट करते हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ भी कदम ले रहा है तो उसको बंदी बना के रखा जा सकता है। ना वकील, ना दलील, ना अपील, ना वकील, ना दलील, ना अपील, किसी को भी बंदी बना के रखा जा सकता है। और doctor Satyapal and doctor Saifuddin Kitchlew, doctor Satyapal जो है हिंदू के लीडर और सैफुद्दीन किचलू जो है मुस्लिम के लीडर, दोनों को बंदी बना के रखा गया था।
जब दोनों को रखा गया था, दोनों पंजाब के बेहतरीन लीडर थे, उन्होंने पंजाब के लिए बहुत कुछ किया था। तो पंजाब के लोग बेटा एक साथ हुए थे डिस्कस करने के लिए कि दोनों को बंदी क्यों बनाया गया, what were the reason and what will be step taken against the Britishers, कौन से कदम लिए जाएंगे ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ। तो इस एक्ट के दौरान ये सब भी चीजें था कि कोई भी इंडियन संगठन नहीं बना सकता, पॉलिटिकल पार्टी नहीं बना सकता, there should not be any kind of social gathering और मीटिंग और फंक्शन, कोई भी इंडियन जो है 4 आदमी से ज्यादा नहीं घूम सकता, कोई भी इंडियन अपने पास हथियार नहीं रखता। These are the restriction of the Rowlatt Act. इसलिए महात्मा गांधी इस एक्ट को काला कानून, ब्लैक एक्ट के हिसाब से घोषित किए थे। तो उसके बाद Jallianwala Bagh हत्याकांड, जब सब लोग बैसाखी के फेस्टिवल के नाम पे आए हुए थे, उसका मतलब महिलाएं भी थी, बच्चे भी थे, बूढ़े भी थे और जो डिस्कशन करने वाले भी थे। जैसे ही भनक लगा जनरल डायर को, उन्होंने indiscriminate firing over the crowd and which resulted 379 were killed. ध्यान से रखना, 379 ये ब्रिटिशर्स का रिपोर्ट था, official report, 379 were killed and more than 1000 were 1200 were wounded. But actually में 1000 से ज्यादा लोगों का डेथ हुआ था और 1500 से ज्यादा घायल हुए थे। ब्रिटिशर अपना इमेज को सही करने के लिए, लोगों के मन में गलत चीजें ना जाए ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ, इसलिए उन्होंने अपना रिपोर्ट को दबाया था, उन्होंने छुपाया था। और एंड उसकी वजह से ही अगला जो इंसिडेंट महात्मा गांधी बड़े लेवल पे करेंगे वो इंसिडेंट है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन, जिसमें महात्मा गांधी को साथ दिए थे मोतीलाल नेहरू, एनसी केलकर, चितरंजन दास, और बाद में नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट बंद हो जाता है चोरी चोरा इंसिडेंट की वजह से। एक तरफ से नॉन कोऑपरेशन, एक तरफ से खिलाफत मूवमेंट। उसके बाद फॉर्मेशन होती है स्वराज पार्टी, मोतीलाल नेहरू, एनसी केलकर, चितरंजन दास। और स्वराज पार्टी के दबाव की वजह से अगला जो टॉपिक होगा साइमन कमीशन, साइमन आयोग का गठन होती है। तो ये बेटा एक दूसरे से रिलेटेड है। रोलत एक्ट की वजह से Jallianwala Bagh हत्याकांड, Jallianwala Bagh हत्याकांड की वजह से नॉन कोऑपरेशन एक तरफ, और एक तरफ तो खिलाफत मूवमेंट चलता है, और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट बंद करने की वजह से स्वराज पार्टी का गठन एंड स्वराज पार्टी पावर में आने के बाद प्रेशराइज करने की वजह से साइमन कमीशन का गठन होता है। तो ये जो टॉपिक है एक दूसरे से रिलेटेड है। So today I will end the topic here, और if you like my classes you can share and subscribe and BMLIVE करके आप कर सकते हैं। मजा आया आप लोगों को पढ़ा के, हमेशा मजा आता है बेटा। And thank you all, have a nice day.